एडिशन एड यहाँ पर जो भी डिजिट दी हुई है उन्हें हमें प्लस करना है जैसे 2 और 3, 5, 7, 9, 16 तो 16 का हम 6 यहाँ और 10 में हम यहाँ पर ऐसे 1s लिखेंगे उसी तरह से 9 और 3 12 होता है तो 12 का 2 यहाँ पर और 1 10 के नीचे लिखेंगे इसी तरह से बाकी exercises भी हम solve करेंग next है solve the following कुनाल has 3 sweets अंजू gives him 6 sweets more how many sweets does कुनाल have now कुनाल के पास 3 मिठाईया है अंजू ने उसे 6 और मिठाईया दी है अब कुनाल के पास total कितनी मिठाईया है तो हम इसे plus करेंगे 3 plus 6 9 ऐसे हम इसे solve करेंगे उसी तरह से next है there are 4 apples and 3 mangoes in a basket एक टोकरी में 4 save और 3 आम रखे हुए हैं how many fruits in all are there in the basket तो टोकरी में total कितने फल हैं तो इसे हम ऐसे solve करेंगे 3 plus 4 और इंग दोनों digits को plus कर देंगे next Renu had 7 pencils she bought 5 more pencils how many pencils does Renu have now Renu के पास 7 pencils थी उसने 5 और खरीद ली how many pencils does Renu have now अब Renu के पास कितनी pencil है तो इसे भी हम हमें plus ही करना है so 7 plus 5 और इसे हम ऐसे plus करके solve करेंगे there are 9 boys and 8 girls in a class एक class में 9 लड़के और 8 लड़किया है how many students are there in the class तो उस class में कितने बच्चे हैं इसे भी हम plus करेंगे 9 plus 8 और इसे solve करेंगे करेंगे